Hey guys, welcome back to another video of our channel. तो आज के लेक्चर में हम एक एग्जांपल देखेंगे जिसमें लिखा हुआ है cos two theta plus iota sine two theta की पावर टू बाय थ्री। एक एग्जांपल दिया हुआ है और लिखा हुआ है solve using De moivre's theorem. ठीक है, हमने De moivre's theorem already study किया हुआ है। तो देखिए सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, cos theta plus iota sine theta, ये मैथमेटिकल उसका इक्वेशन है, उसकी पावर एन इक्वल्स टू क्या था, cos n theta plus iota sine n theta. ये था De moivre's theorem का मैथमेटिकल इक्वेशन। तो इसको हमको सॉल्व करना है यूजिंग De moivre's theorem. ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये जो cos theta plus iota sine theta है, हम सभी की जगह जो है वो cos theta plus iota sine theta ले लेते हैं। जो यहाँ पर जो टू है, फिर यहाँ पर थ्री या फाइव जो है हम उसको रिमूव करते हैं और फिर उसको क्या करते हैं, जो पावर है उसका हम क्या करेंगे, एडिशन और सब्सट्रैक्शन करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, कॉस थीटा यहाँ पर से हम लेंगे कॉस थीटा, ये प्लस वैसे का वैसा, प्लस आयोडा साइन, यहाँ पर जो टू है उसको हम क्या लेंगे, ऊपर ले लेंगे, और ऑलरेडी ऊपर कितना दिया हुआ है, टू बाय थ्री पावर दी हुई है। तो यहाँ पर हमने टू को कैसे लिया, देखिए यहाँ पर जो एन अंदर था वो हमने पावर में ले सकते हैं, पावर से अंदर आ सकता है और अंदर से पावर में जा सकता है। तो यहाँ पर जो अंदर था उसको हमने पावर में ले लिया। ठीक है, इंटू क्या होगा यहाँ पर कॉस थीटा वैसे का वैसा, यहाँ पर माइनस है, हमको क्या चाहिए, प्लस चाहिए, तो क्या लेंगे आयोडा साइन थीटा, उसकी पावर क्या हो जाएगी, माइनस वन हो जाएगी। ठीक है, और ऑलरेडी उसका स्क्वायर दिया हुआ है, और नीचे डिवाइड में क्या होगा, cos theta plus iota sine theta. देखिए यहाँ पर जो माइनस है तो हम माइनस को साथ ले लेंगे, तो क्या होगा माइनस थ्री, उसकी पावर कितनी दी हुई है, स्क्वायर दिया हुआ है उसका भी, इंटू यहाँ पर क्या होगा कॉस थीटा, माइनस की जगह हम क्या लेंगे, प्लस आयोडा साइन थीटा, उसकी पावर कितनी थी यहाँ पर फाइव है यानी, और बीच में माइनस था तो हम क्या लेंगे, पावर को माइनस फाइव लेंगे, और उसकी भी पावर कितनी दी हुई है हमको वन बाय थ्री दी हुई है। तो अभी हम इसको सॉल्व करते हैं, ये जो पावर है उनका हम क्या करते हैं, मल्टीप्लिकेशन करते हैं, तो क्या होगा cos theta plus iota sine theta, उसकी पावर क्या हो जाएगी, ये दो और दो का मल्टीप्लिकेशन होगा तो फोर बाय थ्री होगा, इंटू यहाँ पर भी वैसा ही होगा cos theta plus iota sine theta, यहाँ पर टू और माइनस वन का मल्टीप्लिकेशन होगा तो क्या होगा माइनस टू, और नीचे डिवाइड में आएगा cos theta plus iota sine theta, और यहाँ पर इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन होगा टू इंटू माइनस थ्री, तो क्या होगा minus six into cos theta plus iota sine theta, उसकी जगह क्या आएगा माइनस फाइव बाय थ्री। देखिए यहाँ पर हमने क्या किया, जो अंदर एन था यहाँ पर उसको हम कहाँ पर ले गए, पावर में ले गए। यहाँ पर जो अंदर एन था उसको हम पावर में ले गए और बीच में माइनस नहीं चलेगा, इसके लिए हमने क्या किया, प्लस किया। तो यहाँ पर थ्री था उसकी जगह हमने ऊपर क्या ले लिया, माइनस थ्री ले लिया। ठीक है, तो अभी हम इसको सॉल्व करते हैं, तो क्या होगा cos theta plus iota sine theta. तो अभी क्या होगा, ये दोनों एकदम सेम है तो पावर क्या क्या होगा, एडिशन होगा, तो क्या होगा फोर बाय थ्री, यहाँ पर माइनस है तो माइनस टू, और नीचे डिवाइड में भी हम वैसा ही करेंगे, cos theta plus iota sine theta, उसकी पावर का हम एडिशन करेंगे तो क्या होगा माइनस सिक्स और माइनस फाइव बाय थ्री। तो अभी हम इन दोनों का एडिशन करते तो क्या होगा four by three minus two, तो क्या होगा यहाँ पर थ्री इसके साथ मल्टीप्लाई होगा four minus six by three, तो क्या होगा माइनस टू बाय थ्री होगा। फिर नीचे देखते हैं नीचे क्या होगा minus six minus five by three, तो क्या होगा थ्री इधर मल्टीप्लाई होगा तो minus eighteen minus five by three, तो क्या होगा minus twenty three by three. तो यहाँ पर हम लिखते हैं cos theta plus iota sine theta, उसकी पावर क्या मिलेगी minus two by three minus two by three, और नीचे क्या आएगा cos theta plus iota sine theta, उसकी जगह क्या आएगा minus twenty three by three minus twenty three by three. तो अभी हम क्या करते हैं ये minus twenty three by three है उसको हम ऊपर ले जाते हैं, तो क्या होगा cos theta plus iota sine theta, उसकी पावर है माइनस टू बाय थ्री, तो ये ऊपर जाएगा तो plus twenty three by three हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे plus twenty three by three, इन दोनों का एडिशन करेंगे तो क्या होगा cos theta plus iota sine theta, उसकी पावर क्या हो जाएगी ये minus two by three plus twenty three by three, तो नीचे थ्री वैसे का वैसा, ऊपर क्या आएगा आएगा टेन ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन बाय थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर हमको क्या मिला था cos theta plus iota sine theta, उसकी पावर ट्वेंटी वन बाय थ्री थी, ठीक है। तो ट्वेंटी वन बाय थ्री करेंगे तो क्या आएगा सेवन आएगा। सो हम लिखेंगे cos theta plus iota sine theta, उसकी पावर क्या आएगी सेवन। अभी हम सेवन को कहाँ लेंगे अंदर ले लेंगे, तो क्या होगा cos seven theta plus iota sine seven theta. तो ये क्या आ गया हमारा आंसर। तो ये था De moivre's theorem का एग्जाम्पल, बहुत ही ईजी था और सिंपल था। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thanks for watching.